स्वागत है दोस्तों अपने YouTube channel iTi technical course में। दोस्तों अभी ये जो टॉपिक का नाम है ये डीसी मोटर है और निमी से आधारित क्वेश्चन पेपर है। आप लोग अभी निमी के पैटर्न क्वेश्चन नहीं देखे जरूर देख लेना, क्योंकि जो ऑनलाइन पेपर होता है और सीबीटी एग्जाम पेपर होते हैं तो अक्सर निमी क्वेश्चन से ही पूछे जाते हैं। अभी तक जितने भी पिछला पेपर हुआ था सभी क्वेश्चन निमी पैटर्न पर आधारित क्वेश्चन था, निमी पैटर्न से ही पूछा गया था, तो आप लोग ज़रूर तैयारी कर लेना। इसके पहले के सारे वीडियो अपलोड कर दिए गए हैं, 96 नंबर क्वेश्चन तक अपलोड हैं। आज से 97 से लेकर अपन लोग चलेंगे 96 106 तक। एक वीडियो पे 10 क्वेश्चन अपलोड कर रहे हैं। आप लोग ज़रूर बेहतर से बेहतर तैयारी करने के लिए वीडियो ज़रूर देखा करो। पहला दिया गया है, चार बिंदु स्टार्टर में होल्डिंग कॉयल से जुड़े प्रतिरोध का उद्देश्य क्या है। दोस्तों आपने सुना होगा कि जो डीसी मोटर होते हैं उसमें 2 पॉइंट, 3 पॉइंट, 4 पॉइंट तीन प्रकार के स्टार्टर होते हैं। अब इसमें जो 4 पॉइंट स्टार्टर में अपन लोग एक होल्डिंग कॉयल लगाई जाती है, होल्डिंग कॉयल से जुड़े प्रतिरोध का उद्देश्य क्या है। ऑप्शन पहला दिया है एनवीसी में धारा की सीमा, ऑप्शन बी दिया शॉर्ट सर्किट से कॉयल को सुरक्षित रखे, ऑप्शन सी दिया है मोटर को ओवरलोड से बचाए, ऑप्शन डी दिया है शॉर्ट सर्किट से आर्मेचर को सुरक्षित रखे। आपके सामने चार ऑप्शन दिया गया है, इसमें से जो करेक्ट इसका ऑप्शन होगा वो होगा ए नंबर, एनवीसी में धारा की सीमा। दोस्तों आपने सुना होगा एक एनवीसी होती है नो बोल्ट कॉयल जिसको बोला जाता है। हम लोग 4 पॉइंट स्टार्टर पे रेजिस्टेंस लगाने का उद्देश्य यही होता है कि जो एनवीसी कॉयल होती है उसमें धारा लिमिट से ही जाए, एनवीसी जलने ना पाए, एनवीसी किसी भी प्रकार के खराब ना हो, उसी की प्रोटेक्शन के लिए ही हम लोग 4 पॉइंट स्टार्टर में रेजिस्टेंस का यूज करते हैं। ऑप्शन नंबर एक राइट होगा। अगला क्वेश्चन है 98 नंबर, डीसी सीरीज मोटर की फील्ड वाइंडिंग मोटी तार के साथ बाइंडिंग क्यों की जाती है। दोस्तों जो डीसी श्रृंखला मोटर होती है जिसकी फील्ड वाइंडिंग होती है मोटे तार के साथ बाउंड क्यों करते हैं। ऑप्शन ए दिया है फील्ड वोल्टेज को विनियमित करने के लिए, ऑप्शन बी दिया है लोड करंट को ले जाने के लिए, ऑप्शन सी दिया है अधिकतम प्रेरण रखने के लिए, ऑप्शन डी दिया है आर्मेचर प्रतिक्रिया को कम करने के लिए। दोस्तों सबको मालूम होगा कि जो सीरीज मोटर होती है तो उसकी आर्मेचर और सीरीज वाइंडिंग जो होती है सीरीज पे लगी होती है और यहाँ पे अपन लोग लोड लगा देते हैं। अब इस लोड को धारा ले जाने के लिए हम लोग मोटी तो कॉयल कम टर्न के ही लगाए जाते हैं ताकि जो लोड करंट होता है लोड करंट को ले जा सके। इसका जो राइट आंसर होगा बी नंबर करेक्ट होगा, लोड करंट को ले जाने के लिए। अगला क्वेश्चन देख लो, 99 नंबर दिया गया है, डीसी श्रृंखला मोटर का गति नियंत्रण किस प्रकार का है। अब आपको डीसी सीरीज मोटर यहाँ पे विधि दी गई है, डीसी कंट्रोल विधि, यानी जो डीसी मोटर होती है उसकी स्पीड कंट्रोल करने की कौन सी मेथड दी गई है। ऑप्शन ए दिया है क्षेत्र समानांतर विधि, ऑप्शन बी दिया है फील्ड डाइवर्टर विधि, ऑप्शन सी दिया है फील्ड टेपिंग विधि, ऑप्शन डी दिया है आर्मेचर डाइवर्टर विधि।
अब यहाँ पे जो इसका राइट आंसर होने वाला है वो होगा ए करें नंबर, क्षेत्र समानांतर विधि। क्षेत्र यानी फील्ड पैरेलल मेथड के माध्यम से मोटर की स्पीड को कंट्रोल कर रहा है यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है हंड्रेड नंबर, कतरनी मशीन के लिए कौन सी प्रकार की डीसी मोटर उपयुक्त है? कतरनी मशीन वही जो होती है उसमें से जो मोटर यूज करते हैं, कौन सी मोटर यूज करते हैं उसका नाम बताना है। पहला दिए है शंट मोटर, दूसरा दिए श्रेणी मोटर, तीसरा दिया है कॉम्बुलेटिव कंपाउंड मोटर, चौथा दिया डिफरेंशियल कंपाउंड मोटर। दोस्तों जो कतरनी मशीन होती है उसमें हम लोग जो मोटर यूज करते हैं वो होती है कॉम्बुलेटिव कंपाउंड मोटर। अगला नंबर क्वेश्चन जो दिया है, लिखा है कि कहाँ डीसी मिश्रित मोटर को प्राथमिकता दी जाती है। डीसी मिश्रित का मतलब होता है डीसी कंपाउंड मोटर को कहाँ पर यूज करते हैं। पहला ये कांस्टेंट लोड रिक्वायरमेंट के लिए, यानी लगातार लोड की आवश्यकता हो वहाँ पे। दूसरा दिया नियत गति की आवश्यकता के लिए। अगला दिया गया ऑप्शन उच्च आरंभिक बलाघूर्ण आवश्यकता के लिए, ऑप्शन डी दिया गया है अलग अलग लोड आवश्यकताओं के अनुसार नियत गति के लिए। जहाँ पे अलग अलग लोड के अनुसार नियत गति की आवश्यकता हो वहाँ पे हम लोग कंपाउंड मोटर का यूज करते हैं। राइट आंसर इसका डी नंबर होगा। अगला क्वेश्चन है डीसी मोटर के लिए स्टार्टर की क्या आवश्यकता होती है। दोस्तों जो डीसी मोटर होती है उसमें जो स्टार्टर क्यों लगाया जाता है। पहला ऑप्शन दिया है फील्ड धारा को सीमित कर, ऑप्शन बी दिया है फील्ड वोल्टेज को सीमित करें, ऑप्शन सी दिया है मोटर की गति को नियंत्रित करें, ऑप्शन डी दिया है आर्मेचर करंट को सीमित करें। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा डी नंबर, आर्मेचर करंट को सीमित करें। अगला क्वेश्चन दिया है आर्मेचर वाइंडिंग का परीक्षण करने के लिए किस प्रकार के उपकरण का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों जो आर्मेचर वाइंडिंग होती है उसका जो टेस्टिंग यानी परीक्षण करने के लिए जो हम लोग वाइंडिंग को यूज करते हैं, पहला दिया मैगर, दूसरा दिया ग्राउलर, तीसरा दिया मल्टीमीटर, चौथा दिया ओम मीटर। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा बी नंबर, ग्राउलर। अगला क्वेश्चन जैसे दिया गया है थ्री पॉइंट स्टार्टर के होल्डिंग कॉयल को शंट फील्ड के साथ श्रृंखला में क्यों जोड़ा जाता है। जो थ्री पॉइंट स्टार्टर होती है जो उसमें होल्डिंग कॉयल होती है शंट फील्ड के साथ सीरीज में हम लोग क्यों जोड़ते हैं। ऑप्शन ए दिया गया है लोड करंट को सीमित करने के लिए, ऑप्शन बी दिया है कम वोल्टेज पर मोटर चलाने के लिए, ऑप्शन सी दिया है प्लंजर को ठीक से पकड़ने के लिए, ऑप्शन डी दिया है उच्च गति से मोटर की रक्षा करने के लिए। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा डी नंबर, उच्च गति से मोटर की रक्षा करने के लिए।
अगला क्वेश्चन जैसे देख लो, दिया है कि किसी यौगिक मोटर की विशेषताओं के बिना बदले डी आर ओ के लिए सबसे अच्छी विधि क्या है। पूछ रहा है कि यदि मोटर की हमें घूमने की दिशा बदलना हो तो हमें सबसे पहले क्या करना चाहिए। ऑप्शन ए दिया गया है कि आर्मेचर की धारा की दिशा बदल दें। ऑप्शन बी दिया शंट फील्ड धारा की दिशा बदल दें। ऑप्शन सी दिया है श्रेणी फील्ड धारा दिशा बदलें। ऑप्शन डी दिया है आर्मेचर और शंट फील्ड में करंट को एक साथ बदलें। देखो यहाँ पे इसका जो राइट आंसर होने वाला है वो होगा ए नंबर के आर्मेचर धारा की दिशा बदल दें तो हमारे मोटर की घूमने की दिशा ऑलरेडी बदल जाएगी। अगला क्वेश्चन है, थ्री बिंदु स्टार्टर में क्षेत्र के साथ श्रृंखला में जुड़े एनवीसी का उद्देश्य क्या है। एनवीसी होती है नो बोल्ट कॉयल, उसमें जो श्रृंखला पे जुड़े एनवीसी क्यों लगाए जाते हैं। पहला दिया है बलाघूर्ण को सुधारने के लिए, दूसरा दिया है फील्ड करंट कम करने के लिए, तीसरा दिया है बैक ईएमएफ कम करने के लिए, चौथा दिया है गति में वृद्धि को रोकने के लिए। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा डी नंबर, गति में वृद्धि को रोकने के लिए। दस क्वेश्चन हो गए हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां तक अभी इसको आप तैयारी करते रहो।